रोहित शुक्ला एक बार फिर से आपसे का स्वागत करता हूँ GAYATRI education classes में। हम लोग क्रैश कोर्स चला रहे हैं क्लास टेंथ के लिए। ऑलरेडी हम दो चैप्टर अब तक अपलोड कर चुके हैं, तीसरा चैप्टर का ये आज लास्ट वीडियो है, है ना। अब इस चैप्टर में pair of linear equation two variables में जहां पे बच्चों को प्रॉब्लम आती है वो होता है वर्ड्स प्रॉब्लम, ठीक। तो आज हम सारे टाइप्स के वर्ड्स प्रॉब्लम देखने वाले हैं और उनको करने का तरीका देखिए। सबसे पहले हमारे पास जो क्वेश्चंस आएंगे वो age related problems. Age related problems के लिए क्या है कि सपोज आपके पास कितने पर्सन्स हैं, दो पर्सन्स हैं, ठीक। अब इन दो पर्सन्स की आपको एज कैलकुलेट करनी है, वहां पे अलग-अलग तरह की कंडीशन दी हुई है। तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, आप एज्यूम करेंगे लेट द प्रेजेंट एज, है ना। अच्छा, प्रेजेंट एज के लिए हम यहाँ पे पी यूज करेंगे ताकि बार-बार हमें लिखना ना पड़े। Let the present age of first person, ठीक, पहले पर्सन की जो एज आपको कंसिडर करनी है, ऑब्वियस सी बात है वो कितनी है, एक्स ईयर्स है, ठीक। और उसी के साथ let the present age of second person, जो सेकंड पर्सन की आपको एज लेनी है वो कितनी हो जाएगी आपके लिए, वाई ईयर्स हो जाएगी, ठीक। अब यहाँ पे कंडीशंस कैसे लगानी है आपको, सपोज आपको कोई बोल रहा है ए ईयर्स अगो, ए कोई भी नंबर है ना, दो साल, अ, अ, मतलब two years ago, five years ago, इस तरीके से ए इज एनी नंबर। तो ए ईयर्स अगो यदि आपके पास है, ए कोई भी नंबर है, है ना, समझ गए होंगे आप, ए इज एनी नंबर, कुछ भी, पाँच साल, दस साल, बारह साल, कुछ भी, तो ए ईयर्स अगो आएगा तो आपके जो फर्स्ट पर्सन की एज होगी, है ना, फर्स्ट पर्सन एज, वो कितनी हो जाएगी, वो कुछ इस प्रकार से होगी कि आप एक्स में से ए माइनस कर देंगे, ठीक। और वहीं पे आपके सेकंड पर्सन की जो एज होगी वो हो जाएगी कितना, वाई माइनस ए। ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक। और वहीं पे यदि कल को आपको आता है ए ईयर्स लेटर, ठीक, ए ईयर्स लेटर, या फिर कई बार आफ्टर, है ना, आफ्टरवर्ड, आफ्टर ए ईयर्स, तब आप क्या करेंगे, तब आपके फर्स्ट पर्सन की जो एज होगी, है ना, फर्स्ट पर्सन की जो एज होगी वो हो जाएगी एक्स प्लस ए ईयर्स, ठीक। और आपके सेकंड पर्सन की जो एज होगी वो हो जाएगी वाई प्लस ए ईयर्स। आपको इस बात का ध्यान रखना है, बहुत विशेष ध्यान रखिएगा। उसके बाद आप क्या करेंगे, अप्लाई द कंडीशंस, है ना, अप्लाई द कंडीशंस इन, है ना, apply the conditions given in the questions, जो भी आपको क्वेश्चंस में दी हुई है कंडीशन, है ना, and solve it, and solve it. तो आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा कि एक्स और वाई की एज कितनी है। तो ये आपको एल्गोरिदम लेके चलना है, इसी के बेसिस पे हम सवाल करते हैं, ठीक। पहला सवाल हमारे सामने ये रहा, क्या, Sumit is three times as old as his son, five years later he shall be two and half times as old as his son, how old is Sumit at present. तो जैसा कि हमने सीखा है, क्या करेंगे हम, लेट द, है ना, प्रेजेंट एज ऑफ सुमित, ठीक, कितना, बी एक्स ईयर्स, हमने यही सीखा भी, ठीक। एंड है ना, and the present age of son be y years, ठीक, ये बात थी। उसके बाद अब क्या बोल रहा है भाई कि Sumit is three times as old as his son, तो हम क्या बोलेंगे, हमारे पास फर्स्ट कंडीशन यहाँ पे लग रही है। फर्स्ट कंडीशन क्या है कि सुमित की जो एज है वो तीन गुना है अपने बेटे से, सही बात है, है ना। तो x is equal to three times y, तो यहाँ से मुझे LINEAR EQUATION TWOVARIABLE मिल रही है, x minus three Y बराबर जीरो, ये रही मेरी रही है इक्वेशन नंबर वन, ठीक। आगे क्या बोल रहा है, फाइव ईयर्स लेटर, तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, है ना, अब क्या आ रहा है वर्ड फाइव ईयर्स लेटर। तो फाइव ईयर्स लेटर में मैंने आपको बताया था कि फाइव ईयर्स लेटर का मतलब होता है कि अब जो एज होगी, है ना, किसकी, सुमित की, तो हमारे पास सुमित की एज इस बार हो जाएगी, ये ऐड हो जाएगा ना, एक्स प्लस फाइव ईयर्स, ठीक, जो हमने प्रेजेंट एज मानी उसी में घटेगा उसी में बढ़ेगा, ठीक, और उनके भैया बेटे की जो एज होगी वो हो जाएगी वाई प्लस फाइव ईयर्स। अब हमें इसका इस्तेमाल करना है, है ना, अब हम इस चीज़ का इस्तेमाल करेंगे जो आगे की कंडीशन दी हुई है। क्या दी हुई है, five years later he shall be, he यानी कौन, सुमित। तो यहाँ पे अब दूसरी कंडीशन लागू होने का वक्त आ गया है, तो ये हमने लिखा एक्स प्लस फाइव, है ना, he shall be two and half, तो टू एंड हाफ इस तरीके से लिखा जाता है, times as old as his son, तो उसके सन की एज कितनी है, वाई प्लस फाइव। ये हो गया आपने सेकंड के लिए। देखिए एक्स प्लस फाइव है ना, और ये हो जाएगा कितना, फाइव बाई टू हो जाएगा बच्चा, है ना, और ये वाई प्लस फाइव है ना, टू टू ज़ा four plus one, five by two. Cross multiply करेंगे तो ये हो जाएगा two x plus ten is equals to, यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे five y plus twenty five, जो कि हमें इक्वेशन दे देगा two x minus five y, ठीक, और पच्चीस में से दस जाएगा, हमारे पास कितना बचेगा, पंद्रह। तो ये पास आ गई हमारे इक्वेशन नंबर टू, ठीक। अब सॉल्व करते हैं, एलिमिनेशन लगा के सॉल्व करने हैं हमें, क्योंकि एक्स और वाई कैलकुलेट करना है। तो देख पा रहे होंगे ये एक्स है और यहाँ पे टू एक्स है, तो मैं पहली इक्वेशन में है ना क्या कर रहा हूँ कि multiplying, multiplying equation one by two, ठीक, जैसे टू से मल्टीप्लाई करेंगे ये हमें मिल जाएगा कितना, टू एक्स माइनस का six y is equal to zero. ये मेरे लिए हो गई इक्वेशन नंबर थर्ड, ठीक। अब मैं क्या करने वाला हूं कि सेकंड और थर्ड को सॉल्व करने वाला हूं, ठीक, on solving, on solving second and third, ठीक, सेकंड और थर्ड, और वो भी कौन सी मेथड लगा के, बाय एलिमिनेशन। एलिमिनेशन आपको काफी जल्दी आंसर देती है, ठीक, सब्सटीट्यूशन से भी आप जा सकते हैं, उसमें भी कोई समस्या नहीं है। क्या है भाई साहब, ये आपके पास है two x minus six y is equal to zero है, और ये वाली इक्वेशन आपके पास है टू एक्स माइनस का फाइव वाई बराबर में फिफ्टीन। एलिमिनेशन है तो ये सब्ट्रैक्शन, यहाँ पे एडिशन और यहाँ पे सब्ट्रैक्शन, साइन चेंज हो जाते हैं जब हम सब्ट्रैक्शन करते हैं, ये कैंसिल आउट होगा, सही बात है, है ना। ये प्लस का फाइव वाई है, यानी कि हमारे पास यहाँ पे बचा कितना, माइनस का वाई, और ये हमारे पास माइनस का फिफ्टीन, यानी कि वाई बराबर हमारे पास कितना आ रहा है, फिफ्टीन, ठीक। इसको सब्सटीट्यूट करेंगे हमारी जो नॉर्मल इक्वेशन है फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, ठीक, तो क्योंकि वो इजी है ना, जितना हो सके इजी करिए कैलकुलेशन को। तो इक्वेशन फर्स्ट हमारे पास बोल रही है x is equal to three y, है ना, तो x is equal to three into fifteen, यानी कि x बराबर हमारे पास आ गया फोर्टी फाइव। ठीक, तो ये हमने एजेस निकाल दी, present age x is equal to forty five years है और y हमारे पास फिफ्टीन ईयर्स है। ठीक, जहां पे x जो एज थी वो किसकी थी, सुमित की। ठीक, यानी कि सुमित पैंतालीस साल का है अभी, और जो उसका बेटा है वो कितने साल का है, पंद्रह साल का है। ये हमारा क्वेश्चन समाप्त हुआ। अगले क्वेश्चन पे आइए, देखिए क्या बोल रहा है, the present age of father is three years more than three times the age of his son. तो देखिए सबसे पहले वही जो तरीका हमने सीखा है, क्या कि let the present age of father, है ना, जिसके बारे में बोला जाए उसी को आप इस्तेमाल करें, फादर बी एक्स ईयर्स, कितना हो जाएगा x years, and the present age of जो उनके भैया हैं बेटे बी कितना वाई ईयर्स। ऐसा करते ही अब हम क्या करेंगे, पहली कंडीशन हमें पहले ही दे के रखी उन्होंने, तो पहली कंडीशन लगाते हैं the present age of father, तो present age of father x is three times, है ना, थ्री टाइम्स नहीं नहीं थ्री टाइम्स नहीं है, सॉरी इसको सुधार दें, क्या दिया देखिए the present age of father, तो प्रेजेंट एज ऑफ फादर कितनी है, एक्स है, इज इज यानी equals to three years more, यानी कि तीन साल उसमें क्या करने हैं हमें जोड़ने हैं, ठीक, more than three times the age of his son, तो three times the age of his son कितना थ्री वाई, इस तरीके सॉल्व होगा। तो देखा जाए तो ये हमें दे रहा है एक्स माइनस थ्री वाई बराबर थ्री, और ये हमारे पास हो गई इक्वेशन नंबर वन। ठीक, आगे क्या बोल रहा है वो हमें थ्री इयर्स लेटर, तो थ्री इयर्स लेटर वर्ड आ गया है ना, थ्री इयर्स लेटर, तो याद होगा थ्री इयर्स लेटर का मतलब क्या है कि भैया तीन साल है ना, तो हम जानते हैं कि पहले तो हम इनका एज बदलेंगे, किनकी भैया फादर्स एज, तो बदलिए ना, फादर्स एज हमारे पास थ्री इयर्स लेटर में होगी एक्स प्लस थ्री ईयर्स। ठीक, अब हमें ये इस्तेमाल करना है, उसी के साथ सन्स एज जो होगी वो वाई प्लस थ्री ईयर्स हो जाएगी, इस बात का ध्यान रखिएगा। ठीक, अब हम कंडीशन लगाएंगे जो हमें दूसरी कंडीशन दी हुई है, है ना। दूसरी कंडीशन क्या दे रहा है वो कि ठीक है three years later hence the father's age, तो फादर्स एज हमारे पास कितनी है इस बार एक्स प्लस थ्री is, है ना, will be ten years more, तो टेन प्लस कर दें पहले ही, है ना, टेन प्लस कर दिया, मोर देन ट्वाइस, ट्वाइस करना है किसका, age of son, age of son कितनी है वाई प्लस थ्री, ये लिख लिया, बस इसको सॉल्व कर दीजिए। ठीक, आशा करता हूं समझ में आ पा रहा होगा। ठीक, ten plus two y plus six, ठीक, एक्स माइनस टू वाई, और आप लोग का रिवीजन भी दमदार हो गया होगा। ठीक, टेन प्लस सिक्स कितना हो जाएगा भाई, हम्म, ये हमारे पास और माइनस का थ्री, तो x minus two Y बराबर में कितना थर्टीन, है ना। इस तरीके से सॉल्व करना है। तो देख लो भाई, ठीक है, ओके, थ्री इयर्स लेटर। अब आगे सॉल्व करते हैं, मेरे ख्याल से दो इक्वेशन आ गई, ये आ गई हमारे पास इक्वेशन नंबर टू। इसको सॉल्व करेंगे तो कितना होगा भैया, x minus three y is equal to three है और x minus two Y बराबर थर्टीन है। ठीक है, करते हैं भाई, x minus कितना थ्री वाई बराबर में थ्री और ये x minus two Y बराबर में थर्टीन। ठीक, ये सब्ट्रैक्शन यहाँ पे हो जाएगा एडिशन, यहाँ पे हो जाएगा सब्ट्रैक्शन, तो ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा, है ना। और ये प्लस का टू वाई है और वो माइनस का थ्री वाई, तो माइनस का वाई बचेगा, है ना। और माइनस का थर्टीन प्लस का थ्री, तो ये हो जाएगा माइनस का टेन मेरे ख्याल से, और वाई हमें कितना मिल जाएगा टेन, है ना, वाई बराबर टेन ईयर्स। अच्छा, अब इसी को किसी में रख दें, आसान वाली क्वेश्चन यही वाली में रख दे रहे हैं, फ्रॉम फर्स्ट, है ना, फ्रॉम फर्स्ट कितना बोल रहा है भाई, x minus three y is equals to three, यही बोल रहा है ना, x minus three y is equals to three. तो देखिए x minus Y की जगह यहाँ पे टेन रखेंगे, ये कितना हो जाएगा thirty is equals to three, तो x बराबर माइनस थर्टी उधर जाएगा, प्लस हो जाएगा थर्टी थ्री ईयर्स। ये आपने निकाल दिया आंसर। ठीक, आपको क्या निकालनी थी उनकी प्रेजेंट एज, तो x thirty three years का है और y ten years का है। खत्म क्वेश्चन, बिल्कुल। अगला क्वेश्चन है ना, मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाह रहा हूँ, उम्मीद करता हूँ समझ में आ पा रहा होगा। ठीक, a father's age is three times the sum of the ages of his two children. ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए कैसे करेंगे भाई सॉल्यूशन इसका, क्या करेंगे वही, let the present age of father है ना बी कितना एक्स ईयर्स। ठीक, अच्छा अब यहाँ पे ध्यान देना, यहाँ पे गलती हो सकती है, है ना, और sum of ages of his two children यानी कि दो बच्चे हैं ना, and the present age of sum of the ages of two children, है ना, दो लोग छुपे हुए हैं इसमें, बी वाई ईयर्स। बस मैं बता रहा हूं क्यों आपको ध्यान रखना है ताकि इस तरह के क्वेश्चन में दिक्कत ना हो। जब आप ऐसी चीजें पढ़ते हैं सम ऑफ टू लोग, तो आपको ध्यान रखना है कि जब आप ऐड या सब्ट्रैक्ट करें तो वहां पे कुछ चीजें चेंज होंगी, बताता हूं क्या। ठीक, तो अब क्या बोल रहा है, a father's age is three times the sum of the ages of his two children. ठीक है, तो ये पहली कंडीशन अप्लाई कर देते हैं भैया। तो फादर्स एज हमने क्या लिखी है, एक्स ली है तो एक्स ले ली। ठीक, is three times the sum of, तो ये तो इतना ही आ रहा है, यानी कि एक्स माइनस थ्री वाई बराबर जीरो, है ना, इसमें तो कोई आपको दिक्कत नहीं हुई। इस वाई के अंदर दो लोग छुपे हुए हैं ना, दो लोगों की एजेस है। अब क्या बोल रहा है, आफ्टर फाइव ईयर्स, तो यहीं पे देखिएगा क्या बोल रहा है भाई साहब, आफ्टर फाइव ईयर्स, फाइव ईयर्स। तो आफ्टर फाइव ईयर्स में पहले तो क्या हो जाएगा भाई साहब, आप खुद ही सोचिएगा। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ भैया फादर्स एज, है ना, फादर्स एज में कितना जोड़ दूंगा, एक्स प्लस फाइव। ठीक, वहीं पे ये ध्यान रखिएगा, ये है sum of the Ages of two children, तो ये कितना हो जाएगा, y plus ten हो जाएगा बच्चों। सोच पा रहे होगे क्यों, क्योंकि खुद ही सोचिएगा y के अंदर दो लोग हैं, है ना, एक बंदा ये रहा एक बंदा ये रहा, तो पाँच साल इसके भी जुड़ेंगे, है ना। सपोज मान लो y का मतलब, y का मतलब सपोज, अ, दो नंबर हैं, एक z है और एक t है, दो लोगों का सम है, ठीक। तो आफ्टर फाइव ईयर्स यदि मैं बोलूँगा, है ना, आफ्टर फाइव ईयर्स, तो आप क्या करेंगे, आप बोलेंगे कि सर यदि y में फाइव जोड़ना है तो y में फाइव जोड़ने का मतलब है कि इसके भी पाँच साल और इसके भी पाँच साल, तो पाँच और पाँच कितना हो जाएगा, दस, और ये दोनों वहीं के वहीं, है ना, कुछ इस तरीके से, ठीक। यदि आप सोच पाए हो तो खुद ही सोचिएगा, दो लोगों की एजेस वहां पे हैं, सम ऑफ टू लोग, है ना, टू लोग की एजेस है भैया, तो पाँच और पाँच कितना हो जाएगा, दस, दो लोगों की एजेस अलग से जुड़ रही है, और ये वो वाई, वाई के अंदर दो लोग छुपे हुए हैं और उनकी जो कॉमन एज थी पाँच और पाँच वो जुड़ के यहाँ लिखी हुई है। मेरे ख्याल से आप समझ में आया होगा, जो उनकी कॉमन एज पाँच और पाँच अलग अलग बढ़ रही है वो यहाँ पे लिखी हुई है, और उनकी जो एक साथ एज का सम है वो ये वाई, ठीक। अब आगे क्या बोल रहे हैं, अब हम लगाते हैं भाई साहब सेकंड कंडीशन। सेकंड कंडीशन हमसे क्या बोल रहा है कि after five years his age will be, his यानी कि फादर्स एज, तो ये लिख दिया x plus five will be two times, तो two times the sum of their ages यानी कि वाई प्लस टेन, ये लिख दिया। इसको सॉल्व करेंगे तो x plus five is equals to two y plus कितना ट्वेंटी, ठीक। ये हमें दे देगा x minus का टू वाई और बीस में से पाँच गया, ये बचा कितना पंद्रह। हमारे पास आ गया इक्वेशन नंबर टू, ठीक। अब हमारे पास इसको सॉल्व करना है, बस सॉल्व कर लेंगे तो आंसर आ जाएगा x minus two Y, ठीक। तो x minus three Y बराबर जीरो दिया हुआ है और x minus two Y बराबर कितना दिया हुआ है, फिफ्टीन दिया हुआ है ना। ये आप जानते हैं क्या लिखना था यहाँ पे, सॉल्विंग, है ना, solving equation first and second by elimination, है ना, हम एलिमिनेशन से सॉल्व कर रहे हैं। तो जैसे ही सॉल्व करेंगे ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक। पॉजिटिव टू वाई यानी कि माइनस का वाई आ रहा है, ये माइनस का पंद्रह आ रहा है, ठीक, यानी कि वाई बराबर कितना आ रहा है, फिफ्टीन ईयर्स, वाई बराबर फिफ्टीन ईयर्स। अब y को ही निकाल देते हैं इसमें, तो हमारे पास दिया हुआ है फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, है ना, फ्रॉम फर्स्ट, फर्स्ट इक्वेशन हमारे पास दी हुई है x is equal to three times y, तो x बराबर कितना थ्री इंटू फिफ्टीन, है ना, तो x बराबर हमारे पास कितना आ जाएगा फोर्टी फाइव, ना, पंद्रह या पैंतालीस साल के बंदे हैं भाई साहब, है ना, फोर्टी फाइव ईयर्स। तो इस तरीके से हमारे पास सारी चीज़ें निकल सकती हैं। तो प्रेजेंट एज ऑफ फादर कितनी है, पैंतालीस वर्ष है भैया। चलिए अगले क्वेश्चन पे आए, है ना। Five years ago Noori was thrice as old as Sonu. तो देखिए बहुत ही सिंपल वे में सॉल्व करते हैं, है ना। Let the present age of Noori है ना, कितनी भैया? बी एक्स ईयर्स। अब बोला ना सारे क्वेश्चन एक जैसे। And the present age of Sonu be Y years. बिल्कुल दिमाग में अब तो याद हो गया होगा कि कैसे करने हैं इस तरह के क्वेश्चंस को। क्या बोल रहा है, फाइव इयर्स अगो जाना है ना, तो चलिए भाई साहब फाइव इयर्स अगो पे चलते हैं। फाइव इयर्स अगो पे, तो फाइव इयर्स अगो में ऑब्वियस सी बात है जो नूरी की एज होगी, है ना, नूरी की एज जो होगी उसमें से पाँच साल घटा दिए जाएं, ठीक, और उसी प्रकार जो हमारे पास सोनू की एज होगी उसमें से भी पाँच साल घटा दिए जाएंगे। ये घटा दिए भैया। अब क्या बोल रहा है भैया कि अब हम लगाएंगे इसमें पहली कंडीशन। पहली कंडीशन क्या है कि five years ago Noori age, और नूरी एज कितनी है, एक्स माइनस फाइव है, ठीक। क्या बोल रहा है, was thrice, was thrice as old as is Sonu, तो ये वाई माइनस फाइव, ये इस तरीके से है ना, यही वाली कंडीशन इस्तेमाल हो गई। तो कितना हो जाएगा एक्स माइनस फाइव, ये हो जाएगा थ्री वाई माइनस का कितना पंद्रह, है ना, ये इस तरीके से। तो x minus three y is equals to ये माइनस का पंद्रह और प्लस का पाँच, माइनस का दस, ठीक, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, अब इसको मैंने बोल दिया इक्वेशन नंबर वन। आगे क्या बोल रहा है, टेन ईयर्स लेटर, यानी कि अब मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा भाई साहब टेन ईयर्स लेटर। तो टेन ईयर्स लेटर पे यदि जाएंगे तो पहले तो ये बता दीजिए नूरी की एज कितनी हो गई, तो नूरीज एज बिल्कुल हो जाएगी एक्स प्लस टेन ईयर्स, है ना। और यहाँ पे जो हमारे सोनू भैया हैं, सोनू भैया की एज कितनी हो जाएगी, वाई प्लस टेन ईयर्स, ये लिख दिया भाई साहब। अब हमारा वक्त आ चुका है कि हम कौन सा कंडीशन लगा दें, सेकंड, है ना, कि नूरी will be twice. तो नूरी कितना है भैया, नूरी की एज हमारे पास है इस समय एक्स प्लस टेन, ये लिख दिया एक्स प्लस टेन, ठीक, will be twice as old as is Sonu, तो भैया वाई प्लस टेन। सॉल्व करेंगे तो x plus ten is equal to two y plus twenty. इसको सॉल्व करने में हमें मिल रहा है एक्स माइनस टू वाई बराबर में कितना, टेन, है ना, बीस में से दस गया, दस बचा। ये हमारे पास आ गई है इक्वेशन नंबर सेकेंड, ठीक। और अब हम क्या करने वाले हैं, सॉल्व करने वाले हैं ना, solving equation one and two, ठीक, और वो भी किससे, by elimination, by elimination method, ठीक, एल लिख दिए, ई एल। अब जैसे ही करेंगे तो हमारे पास x माइनस टू वाई बराबर कितना दिया हुआ है, टेन, और यहाँ से हमारे पास आ रहा है एक्स माइनस थ्री वाई बराबर, दोनों टेन आए क्या पक्का, है ना, ये माइनस टेन है, माइनस टेन है ना, फिर ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव और ये आपका पॉजिटिव, ठीक है भाई, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ये प्लस का थ्री वाई है तो वाई बचेगा, और ये दोनों जुड़ गए तो बीस हो गए, तो बीस साल के हैं भैया। वाई भैया कौन है, बीस साल के, और वाई कौन था, सोनू, सोनू बीस साल का है, ठीक। एक्स निकाल दे रहे हैं भाई, तो एक्स है हमारे पास, है ना, from first, from equation number first, पहली इक्वेशन लिख दे रहे हैं कितनी है, x minus two y is equals to ten, तो एक्स माइनस है ना, वाई की जगह ट्वेंटी रखेंगे तो ट्वेंटी टू ज़ा फोर्टी बराबर टेन, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा फिफ्टी, है ना, फोर्टी उधर जाएगा प्लस, तो भैया है ना, ये तो बुढ़ापे आए इसका तो। X बराबर पचास, है ना, नूरी पचास साल की हो गई है। बुढ़ापा। चलिए आगे बढ़ते हैं ना। अगला क्वेश्चन आपके रहा the father's age is six times his son's age. कोई दिक्कत नहीं है, कोई तकलीफ नहीं है, जो सिखाया है उसी पे बिल्कुल डटे रहो, है ना, डटे रहो डटे रहो। तो देखिए क्या है भैया, let the present age of father, ठीक, कितना भाई, बी एक्स ईयर्स। मेरे ख्याल से यार अब तो याद हो गया होगा, बिल्कुल दिमाग में बैठा होगा। And the present age of कितना भैया, सन बी वाई ईयर्स, ये लिख दिया भैया। मेरे ख्याल से इसमें कोई तकलीफ नहीं है। अब क्या बोल रहा था, father's age is six times, तो ठीक है पहली कंडीशन लगाते हैं। ठीक, पहली कंडीशन बोल रही है कि father's age is six times of his son's age, तो ये हो गया x minus six Y बराबर जीरो, ये खत्म। हमारे पास इक्वेशन नंबर वन आ गई। ठीक, क्या बोल रहा है, four years hence, four year hence का मतलब भी क्या होता है भैया, ये लिख दे रहे हैं ना, फोर ईयर्स हेंस, है ना, यहाँ यानी कि इसके बाद से फोर ईयर्स, प्रेजेंट एज के बाद से फोर ईयर, यानी कि इसका मतलब होता है आफ्टर फोर ईयर्स, ठीक, या फिर फोर ईयर्स लेटर, तीनों सेम बातें हैं भैया, है ना, इसीलिए हमने ये क्वेश्चंस कराए। तो क्या हो जाएगा भाई साहब, हमें यहाँ पे लिखनी पड़ेगी फादर्स की एज पहले तो, है ना, फादर्स एज हमारे पास हो जाएगी कितनी, एक्स प्लस फोर ईयर्स, ठीक, और वहीं पे उनके पुत्र की एज हमारे पास हो जाएगी वाई प्लस फोर ईयर्स, ठीक, ये हो गया तकलीफ दूर। अब क्या बोल रहा है, द एज ऑफ फादर, ठीक है, तो सेकंड कंडीशन अप्लाई करने का वक्त है। एज ऑफ फादर हमारे पास कितना है, एक्स प्लस फोर है अब, है ना। Age of father will be, will be four times of his age, है ना, सन्स एज, ये लिख दिया। इसको सॉल्व करेंगे तो एक्स प्लस फोर बराबर कितना, फोर वाई प्लस कितना, सिक्सटीन। सॉल्व करने पे एक्स माइनस फोर वाई बराबर में सिक्सटीन माइनस फोर करेंगे, ये आ जाएगा ट्वेल्व, है कि नहीं। तो ये हमारे पास आ गई है इक्वेशन नंबर टू, खत्म। क्वेश्चन तो यहीं पे खत्म हो चुका है एक तरीके से। अब क्या करना है भाई साहब, देखिए यहाँ से देखो तो x की जगह कितना है, सिक्स वाई है ना, तो सिक्स वाई रख दे रहे हैं ना, इसी में सब्सटीट्यूशन भी दिखा दें, है ना, सॉल्विंग फर्स्ट एंड सेकंड। तो देखिए क्या दिया हुआ भैया, ये मेरे पास दिया हुआ है x minus four Y बराबर में कितना है, ट्वेल्व, ठीक, और x क्या बोल रहा है कि मैं कौन हूँ, सिक्स वाई हूँ भाई, तो लो six y minus four y बराबर ट्वेल्व, छः में से चार गया बचा दो वाई बराबर ट्वेल्व, तो वाई बराबर कितना, सिक्स ईयर्स। नहीं आई बात समझ। देखो सब्सटीट्यूशन भी बहुत काम की होती है कभी कभी, खट्ट से आंसर निकालती है। अपन ने ये जो भी इस तरीके के क्वेश्चन थे ना, ये x बराबर सिक्स वाई, वाई बराबर थ्री वाई, जो भी ऐसे क्वेश्चन है उनमें सब्सटीट्यूशन बहुत जल्दी है, कोई दिक्कत नहीं, वो भी हम बोले ना जल्दी लागू होगी। अब निकाल देते हैं भैया, तो y तो आ चुका है, y रख दो, तो फ्रॉम फर्स्ट, फ्रॉम फर्स्ट बताइएगा भाई, किसमें रख दें? X बराबर सिक्स इंटू सिक्स, यानी कि x बराबर कितना है? थर्टी सिक्स ईयर्स। ये आ गया, खत्म। तो फादर्स एज थर्टी सिक्स है और सन्स एज सिक्स ईयर्स है, बस खत्म, है ना। और ये कैसे लिखना है? बाय सब्सटीट्यूशन, बाय सब्सटीट्यूशन। देखिए मेरे ख्याल से आपको कहीं दिक्कत नहीं आई होगी, ठीक। चलिए नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं भाई, है ना। ये है भैया, चलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कैसे करना है देखिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब रेशो दिया ना, बस घबराना नहीं, घबराना नहीं। क्या बोल रहा है? एट प्रेजेंट, तो वही जो सिखाया ना वही करना है। लेट द प्रेजेंट, है ना, present age of two brothers, है ना, यहाँ पे लेट द रेशियो ऑफ, ना बस ठीक है, let the present age of two brothers is, अपन ले रहे हैं two x and one x, है ना, वन एक्स यानी वन एक्स कौन बोलता है यार, एक्स, समझ गए होंगे वन एक्स क्यों लिखा, ताकि लोगों को दिक्कत ना आए, है ना। एंड दी, यहाँ पे बस इस बात का ध्यान रखें, देखिए यहाँ पे इन्होंने प्रेजेंट एज का रेशियो दिया है और पाँच साल बाद का भी रेशियो दिया है, तो जो पाँच साल पहले का रेशियो है उसको हम एक्स ले रहे हैं, तो जो पाँच साल बाद का रेशियो उसको क्या ले लेंगे, वाई। इसमें ये बात बस ध्यान रखना। एंड द, एंड द नहीं लिखेंगे, एंड आफ्टर, है ना, after five years, five years age of two brother is, कितना बोल रहा है भैया, इसको ले ले रहे हैं अपन three y and two y, इस तरीके से, ठीक। लेकिन, लेकिन बट आपको पता है कि आफ्टर फाइव इयर्स में तो सर आप चेंज करते थे, हाँ तो मैं करूँगा ना, लीजिए आफ्टर फाइव ईयर्स, है ना, आफ्टर फाइव ईयर्स में आप क्या करेंगे भाई साहब कि जो इनकी एजेस हैं, है ना, ब्रदर्स की एजेस, उसमें एक में टू एक्स में भी प्लस फाइव जुड़ेगा और दूसरे वाले में भी कितना एक्स प्लस फाइव जुड़ेगा। लेकिन खुद ही सोचेगा पाँच साल के बाद उसकी एज आपने कितनी ली है, एक की आपने तीन वाई ली है और दूसरे वाले की भैया आपने टू वाई ली है। बात समझ में आई? ये एक सिंपल सा तरीका है इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने का। अब बताइएगा क्या करें भैया, हम्म, ठीक है सॉल्व करते हैं ना। तो मेरे ख्याल से इसमें हमें किसी चीज़ का मल्टीप्लाई कर देना चाहिए, इसमें मल्टीप्लाई बाय टू कर रहा हूँ ना मैं, मेरे ख्याल से मैं लिखना काफ़ी सिखा चुका हूँ। तो ये कितना हो जाएगा, है ना, दोनों इक्वेशंस को फिर से लिख रहा हूँ, टू एक्स प्लस फाइव और ये हो जाएगा टू टू ज़ा फोर वाई बराबर में टू एक्स प्लस टेन, ठीक। एलिमिनेशन लगा रहे हैं ताकि कैंसिल आउट हो जाए, ठीक, ये निकल लिया, ठीक। और ये माइनस का फोर वाई प्लस का थ्री वाई तो माइनस का वाई बचा हुआ है, और ये माइनस का टेन प्लस का फाइव तो माइनस का फाइव बचा हुआ है, तो वाई बराबर कितना फाइव, है ना, वाई हमारे पास कितना है फाइव, ठीक। और क्या बोल रहे हैं भाई, है ना, हम्म, किसमें रख दें, ये वाली में रखते हैं, छुटकी वाली में, ठीक। तो हमें दिया हुआ है x plus five बराबर टू वाई, तो x plus five बराबर, होप सो दिख रहा होगा ना, y की वैल्यू सिर्फ सब्सटीट्यूट कर रहा हूँ टू इंटू फाइव, तो बताइएगा कितना हो जाएगा भाई साहब, ये हो जाएगा आपके पास x plus five बराबर कितना, टेन, है ना। तो x बराबर कितना आ गया, फाइव। अरे दोनों पाँच साल के हैं क्या? दोनों पाँच साल के हैं, ये कैसे हो गया? हो सकता है भाई होंगे दोनों पाँच साल के। अच्छा फिर क्या बोल रहा है, नहीं यार पाँच साल का नहीं होना चाहिए दोनों को, अपन ने कहीं कुछ खा लिया क्या, देखें तो आफ्टर फाइव ईयर्स, ठीक है, टू एक्स में भी फाइव जोड़ा है, एक्स में भी फाइव जोड़ा है, तो टू एक्स प्लस टेन है ना, और यहाँ पे फोर वाई, तो यहाँ पे भी आपने कोई गड़बड़ी तो फ़िलहाल नहीं करी है। और ये माइनस का वाई बचा, ये कैंसिल आउट हो गया है ना, और minus ten plus five, minus five बचेगा, वाई बराबर फाइव, वाई की वैल्यू उठा के इसमें रखी है ना, तो कितना हो जाएगा, फाइव टू ज़ा टेन है ना, और टेन माइनस फाइव, फाइव बचा, ठीक ठीक है भाई, दोनों पाँच साल के। अब क्या बोल रहा है, लेकिन क्वेश्चन ये थोड़ी है, क्वेश्चन ये बिल्कुल नहीं है ना। रुकिए मैं ज़रा एक बार कंफर्म करूँ, मुझे इसके आंसर्स में डाउट हो रहा है, कहीं हमने एरर कुछ कर दिया है क्या? आ, मुझे लग रहा है कहीं हमने एरर किया है इसमें कि दोनों सेम साल के आ गए हैं, है ना, दोनों सेम साल के नहीं आने चाहिए। एक इक्वेशन हमारी क्या बनी है, two x plus five is equals to three y, और एक हमारी बनी है x plus five is equals to two y. तो बनी तो हमारी सही इक्वेशन है, इक्वेशन हमारी बिल्कुल सही बनी है, ठीक है, करते हैं फिर जो भी है देखा जाएगा। हम्म, चलिए तो प्रेजेंट एज पे बात करते हैं, बताइएगा। तो x भैया पाँच साल के हैं और टू एक्स भैया हो जाएंगे कितने, कितना हो जाएगा, फाइव इंटू टू यानी कि टेन, हाँ यही होगा, ठीक है, y सही है, सही है बच्चों, सही है, कोई टेंशन की बात नहीं है। तो x हमारे पास पाँच आ गया है और टू एक्स हमारे पास है ना, ये रेशो थे ना, अपन ध्यान नहीं दे रहे थे, रेशोज है, रेशोज है, अपन ध्यान नहीं दे रहे थे। चलिए देखिए, तो x बराबर फाइव आ जाएगा और टू एक्स बराबर हमारे पास कितना आ गया, टेन। तो ये आपको पता होगा टू एक्स किसकी एज थी, ये दोनों भाइयों में से पहले वाले भाई की एज थी और ये दूसरे वाले भाई की एज थी। तो पहले वाले भाई की एज कितनी है भैया, दस है, और दूसरे वाले भाई की भैया एज कितनी है, पाँच है, है ना। मेरे ख्याल से यहाँ पे कोई तकलीफ आपको अभी नहीं है। अच्छा, क्वेश्चन अभी खत्म नहीं हुआ। इससे क्या फायदा होगा सर, इससे ये है कि अब बोल रहे हैं आफ्टर how many years, तो लेट ए ईयर्स, आफ्टर, है ना, let a years after the ratios of their ages will be, कितना भैया रेशो दिया जा रहा है फोर रेशो थ्री, है ना। अब देखिए ए इयर्स आफ्टर का मतलब क्या है, ए इयर्स आफ्टर का मतलब ये है कि ये जो बंदा था, है ना, ये जो बंदा था फाइव, है ना, ये जो बंदा फाइव था, हमने पहले टू लिया है ना तो पहले टू वाला लेंगे। ये जो बंदा टेन था, इस टेन में भी कितना जुड़ चुका है, ए जुड़ चुका है, और इसका रेशो उसके भाई के साथ, उसके भाई का एज कितना पाँच, और उसमें भी कितना जुड़ चुका है, ए जुड़ चुका है, ठीक। और इन दोनों का पाँच साल के बाद जब रेशो में ए ए ऐड हुआ है तो रेशो कितना आ रहा है, चार बटे तीन आ रहा है। मेरे ख्याल से आपको क्वेश्चन थोड़ा बहुत क्लिक किया होगा, है ना। आखिरी का यही एक इंपॉर्टेंट बात है कि हमें वो ईयर निकालना है कि भैया वो ए ईयर्स क्या था, तो ए ईयर्स निकाल ले रहे हैं, इसको सॉल्व कर दो, कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा थर्टी प्लस थ्री ए बराबर में कितना, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी प्लस फोर ए। इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ तो ए बचा, four A minus three A A, ठीक, तीस माइनस बीस टेन, तो भैया वो ए ईयर्स बेसिकली क्या है, टेन ईयर्स है। तो दस साल बाद इन दोनों भाइयों का एजेस का जो रेशो होगा वो कितना हो जाएगा, चार बटे तीन हो जाएगा। दस साल बाद इन दोनों भाइयों का, है ना, अभी इन दोनों का रेशो कितना आ रहा है, अभी इन दोनों का रेशो टू रेशो वन है, ठीक, प्रेजेंट में टू रेशो वन है। दस साल बाद इन दोनों भाइयों की एजेस का रेशो कितना आ जाएगा, चार बटे तीन आ जाएगा। आशा करता हूं आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे करते हैं। आगे the sum of the ages of father and his son, तो वही तरीका, वही बिल्कुल तरीका हम चेंज नहीं करेंगे, ठीक। क्या कि let the present age of father, है ना, बी एक्स, कितना, be x years, and the present age of son be y years, ठीक, ये हो गया। अब क्या बोल रहा है भाई साहब कि पहली कंडीशन में बोल रहा है कि sum of the ages of father and son, तो यानी कि x plus Y बराबर कितना है, फोर्टी है, ठीक, ये हमारे पास इक्वेशन नंबर वन खत्म। आगे क्या बोल रहा है, if the father's age is three times that of his son, ठीक है, तो सेकंड कंडीशन भी प्रेजेंट पे ही लग रही है, क्या कि फादर्स की जो एज है वो three times that of his son है, तो यानी कि x बराबर थ्री वाई आ गई इक्वेशन नंबर टू, ठीक, इसमें तो कोई तकलीफ नहीं है। तो क्या करना है, बस उठा के इसमें रख दो, तो x की जगह ये जो हमें दिया हुआ है ना सॉल्विंग, यहाँ पे लिख रहा हूँ सॉल्विंग, ठीक, x plus Y बराबर चालीस दिया हुआ है, x की जगह कितना रख दो, थ्री वाई प्लस वाई बराबर में चालीस, तो ये हो जाएगा हमारे पास फोर वाई बराबर चालीस, तो y बराबर हो जाएगा कितना, टेन, y कितना आ चुका है टेन। उठा के ये फ्रॉम फर्स्ट इक्वेशन पहली वाली में रख दीजिए ना, और पहली इक्वेशन में जैसे ही रखेंगे तो x बराबर हमारे पास कितना हो जाएगा, थ्री इंटू टेन यानी कि थर्टी ईयर्स।
ठीक, तो 30 साल के पिताजी हैं, 10 साल का उनका पुत्र है। ठीक, मेरे ख्याल से इसमें कोई समस्या आपको नहीं है। आगे बढ़ते हैं भाई, देखिए, हाँ भाई, problem based on distance, speed and time, ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मेरे ख्याल से सबको इतनी बात तो पता होती है, एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, टाइम बराबर होता है कितना, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड, है ना। ये बात ध्यान रखनी बहुत ज़रूरी है। Time is equals to distance upon speed, है ना। आप उल्टा भी याद रख सकते हो, speed is equals to distance upon time, जैसा आपको सही लगे। पर अब मेरे को ऐसे याद है तो मैं ऐसे बता देता हूँ। अच्छा, तो वहीं पे आप यहाँ से और भी फॉर्मूले समझ गए होंगे कि स्पीड इनटू टाइम क्या हो जाएगा, ऑब्वियस सी बात है डिस्टेंस के बराबर हो जाएगा, ठीक। क्योंकि ये क्वेश्चन भी हमारे काम के हैं, ये दो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्लास टेंथ के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, यूज होते रहते हैं, है ना। Speed into time is equals to distance और time is equals to distance upon speed, ठीक। आपने सुना होगा एक डाउन स्ट्रीम और एक आपने सुना होगा अप स्ट्रीम, तो इस पे भी जरा चर्चा कर लेते हैं। जब भी आपको इस तरह के प्रॉब्लम्स आए ना, problem based on, problem based on down stream and up stream, इस तरह के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है। देखिए, इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने का बड़ा ही आसान तरीका, आप वहां पे एज्यूम करेंगे हर बार let the speed, है ना, ऑफ बोट, है ना, let the speed of boat in still water, है ना, in still water be x kilometre per hour, ठीक, ये बात ध्यान रखेंगे आप। And the speed of stream, है ना, वाटर की स्ट्रीम है, will be कितना, वाई किलोमीटर पर आवर, ठीक, ये बात ध्यान रखें। अब क्या बोलेंगे भैया, स्पीड इन, यदि मैं बोलता हूं कि इसमें डाउन स्ट्रीम में, स्पीड इन डाउन स्ट्रीम, तो कैसे निकालेंगे? स्पीड इन डाउन स्ट्रीम का मतलब ये है कि नीचे जा रहा है, नीचे जा रहा है तो बोट बहुत तेजी से नीचे जाएगी, तो क्या हो जाएगा कि एक्स और वाई दोनों ही क्या जुड़ जाएंगे, बात समझ में आई, दोनों ही क्या होंगे, जुड़ जाएंगे। और यदि बोट ऊपर चढ़ रही है तो स्पीड इन अप स्ट्रीम, है ना, स्पीड इन अप स्ट्रीम तो घट जाएगी, है ना, ऊपर ले जाना पड़ता है। ये बात आपको ध्यान रहेगी तो आपको समस्याएं नहीं आएंगी। बात ध्यान रखिएगा, यही सबसे बड़ा जड़ का कारण है। यदि ये याद नहीं रहा तो फिर क्वेश्चन तकलीफ दे देगा, ठीक। तो जब हम बोट में डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम लगाएंगे ना, तो ये दोनों यूज होते हैं, एक्स प्लस वाई और x minus y. Down stream है तो एक्स प्लस वाई बढ़ जाएगी स्पीड, है ना, अप स्ट्रीम है ऊपर जा रहा है यानी कि स्पीड घट जाएगी एक्स माइनस वाई। आपको बस इतना याद रखना है। और स्टिल वाटर में बोट की जो स्पीड होती है वो एक्स होती है, और जो वाटर करंट है, जो पानी का बहाव है, उसकी स्पीड वाई होती है। ये चार चीजें आप याद रखेंगे तो आपको ये जो problem based on down stream and up stream है आसानी सॉल्व हो जाएंगे। और एक ये फॉर्मूले है ना, कि टाइम is equal to क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। ये बहुत अनिवार्य है। चलिए करते हैं क्वेश्चन, कोई दिक्कत नहीं है ना। क्या बोल रहा है भैया, a man can row a boat down stream 20 kilometre. तो पहले लिखना ही बता दे रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं। क्या करेंगे, वही है ना, let the speed of boat है ना, speed of boat in still water, in still water be x kilometre है ना पर आवर। मेरे ख्याल से आपके सभी टीचर्स ने भी आपको बताया ही है कि कैसे लेना है, आपने भी देखा होगा, पूरा साल खत्म होने को आया। क्रैश कोर्स है इसलिए मुझे बहुत तेजी से चलना पड़ रहा है। And, uh, the speed of stream be y kilometre per hour, water stream be y kilometre per hour, ठीक। और उसके बाद फिर हमें पता है भाई साहब कि क्या बोलेंगे भैया कि अप स्ट्रीम है ना, स्पीड इन, मैं डायरेक्ट लिख दूं तो किसी को दिक्कत ना हो, स्पीड इन अप स्ट्रीम ना, उतना सारा कौन लिखे, स्पीड इन अप स्ट्रीम क्या हो जाएगा भाई साहब, x minus y kilometre per hour, ठीक। और स्पीड इन डाउन है ना, डाउन स्ट्रीम क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वाई। ये आपको हर क्वेश्चन में लिखना है ना, आप लिख लीजिएगा, है ना, हमें टाइम भी बचाना है वरना वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएगा, बात समझिए, ठीक। तो ये चार बातें मैंने पीछे भी करी थी, यहाँ पे बता दी क्योंकि क्वेश्चन ही पहला, उसके बाद मैं ये इतना लिखूंगा नहीं, ठीक। अब क्या बोल रहा है भैया, है ना, सीधे अपन क्वेश्चन में आते हैं। अब man can row a boat, एक मैन है, है ना, can row a boat down stream. देखिए डाउन स्ट्रीम पे बात आ गई, डाउन स्ट्रीम यानी कि कौन सा, ये वाला है ना, एक्स प्लस वाई नीचे जा रही बोट, ठीक। 20 किलोमीटर इन 2 आवर्स। अब सर इसको कैसे करेंगे, है ना। अब देखिए ये वाली लाइन यदि आप लिख पाए तो आपको कोई समस्या नहीं होगी। मैंने अभी अभी एक फॉर्मूला बताया कि जो टाइम होता है उसका फॉर्मूला अभी अभी हमने देखा कि उसका टाइम होता है, है ना, डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड, ठीक। तो चलिए देखते हैं डिस्टेंस कितना कवर हो रहा है। मैं यहाँ पे पहले ही लिख रहा हूँ, तो आप 20 है ना, मैं सिर्फ लिखना सिखा रहा हूँ, कई बच्चों को तकलीफ हो जाती है उस फॉर्मूले को देखिए। डिस्टेंस कितना कवर हो रहा है, बीस, 20 घंटा। अच्छा, बात कहाँ की हो रही है, डाउन स्ट्रीम की। डाउन स्ट्रीम की जो स्पीड होती है वो कितनी होती है, डाउन स्ट्रीम की जो स्पीड होती है वो होती है एक्स प्लस वाई, मेरे ख्याल से इतनी बात दिखाई दी होगी, ठीक। और is equal to में क्या चलता है, टाइम। तो टाइम कितना दिया हुआ है, 2 घंटा, ये लिख दिया 2, खत्म। अब बात समझ में आई कि नहीं आई? तो ये आपकी पहली कंडीशन है, बात समझ में आई, ये पहली कंडीशन है। इसको सॉल्व करेंगे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टू वन ज़ा टू और ये टू टेन ज़ा ट्वेंटी। तो मेरे ख्याल से टेन अपॉन में एक्स प्लस वाई बराबर में कितना वन, क्रॉस मल्टीप्लाई में भेजेंगे तो एक्स प्लस वाई बराबर हमारे पास आ गया टेन, ये मेरे पास इक्वेशन नंबर वन, ठीक। अच्छा आगे, आगे क्या बोल रहा है भैया, And up stream four kilometre in two hours. तो फिर से है ना, अप स्ट्रीम की बात कर रहा है, अप स्ट्रीम की बात कर रहा है। पहले तो बताइए डिस्टेंस कितना कवर कर रही है इस बार बोट, फोर। तो अप स्ट्रीम में बोट की स्पीड कितनी होगी, तो भैया अप स्ट्रीम में बोट की स्पीड होगी एक्स माइनस वाई, ठीक। और टाइम कितना बोला है, टाइम उन्होंने बोला है दो ही घंटे लग रहे हैं, अभी भी दो घंटे ही लग रहे हैं। ये इस तरीके से सॉल्व करिए, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, है ना, ये सेकंड कंडीशन है आपकी। तो ये हो जाएगा हमारे पास कितना, टू अपॉन में एक्स माइनस वाई बराबर वन, ठीक। शायद से वो फॉर्मूला आपको सब्सटीट्यूट करना आ गया होगा कि कैसे सब्सटीट्यूट करते हैं, ठीक। इससे ज़्यादा जल्दी अब क्या ही बताऊं बच्चों, x minus y is equal to two, ये हमारे पास आ गई इक्वेशन नंबर सेकंड। अब उन्होंने बोला है कि also find the speed of stream और find his speed of rowing in a still water, यानी कि वो जो हमने एक्स और वाई माना था ना वही निकालना है। तो क्या करेंगे भैया, from first and second, from first and second, तो पहले और दूसरे को ले लेते हैं भैया। एक्स प्लस वाई बराबर दस है और एक्स माइनस वाई बराबर दो है, ये दोनों कैंसिल आउट हो गए। ये आपके पास टू एक्स बराबर कितना आ रहा है बारह, तो एक्स बराबर आपके पास कितना आ रहा है सिक्स, ठीक। वहीं पे किसी में ही वैल्यू रख देंगे तो y बराबर कितना दिया हुआ हमारे पास टेन माइनस एक्स है, है ना, ये वाली इक्वेशन से, इस वाली इक्वेशन से x plus Y बराबर टेन है तो y को x को उधर भेज दिया, ठीक। तो टेन माइनस हमारे कितना है सिक्स, तो y बराबर कितना है भैया फोर, तो ये आ गया आपका y, ठीक। जहाँ पे y आपका क्या था स्पीड ऑफ स्ट्रीम, है ना, पानी की जो रफ्तार है चार किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बह रहा है भाई, ठीक। और जो बोट है वो छः किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है, किसमें, स्टिल वाटर में, ठीक। तो ये आपके तरीके हैं इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने का। आशा करता हूँ अब ये जल्दी जल्दी करूंगा तो आपको सपोज दिक्कत नहीं आएगी, है ना। फिर भी एक क्वेश्चन में और देखिए क्या बोल रहा है, a motor boat covers a distance of 16 kilometre up stream. तो भैया कुछ नहीं, आपको पता है, ठीक, कि वो है ना लेट वगैरह से लिखेंगे, जो हमारे पास स्टिल वाटर वाला काम है ना, speed of boat in still water, वो हमारे पास एक्स है, ठीक। और उसी तरीके से लेट जो स्पीड ऑफ स्ट्रीम है ना, या वाटर करंट जो है, है ना, वो कितना है वाई है। मेरे ख्याल से दिक्कत नहीं है ना, किलोमीटर पर आवर लिख लीजिएगा, लिख दे रहे हैं लीजिए किलोमीटर पर आवर दोनों के दोनों। अच्छा फिर क्या बोल रहा है, तो आपको ये भी पता है कि जो स्पीड है, है ना, speed in down stream, speed in down stream कितनी हो जाएगी, वो हो जाएगी x minus, sorry x plus y, ठीक। और स्पीड इन अप स्ट्रीम वो कितनी हो जाएगी भाई साहब, एक्स माइनस वाई, है ना, किलोमीटर पर आवर। मेरे ख्याल से किसी को भी दिक्कत नहीं हो रही है भैया, दिक्कत नहीं होनी चाहिए, है ना, थोड़ा शॉर्टकट में लिख रहे हैं, बात को समझिए। अच्छा अब क्या बोल रहा है क्वेश्चन में देखिए, अब motor boat covers a distance of 16 kilometre, तो डिस्टेंस कितना 16, ठीक। अप स्ट्रीम, अप स्ट्रीम मतलब ऊपर जा रहा है, एक्स माइनस वाई, ठीक। लेकिन बीच में अब क्या लगा दिया उन्होंने, एंड, तो एंड का मतलब होता है प्लस, एंड का मतलब प्लस 24 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम, तो 24 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम, डाउन स्ट्रीम में क्या हो जाती है, स्पीड बढ़ जाती है, ठीक। इन कितने आवर्स? सिक्स आवर्स। ये काम वो कितने घंटे में कर रहा है? छह घंटे में। यानी कि एक बार ऊपर जाना फिर नीचे आना कितने घंटे में? छह घंटे में। मेरे ख्याल से आपको बात समझ में आई होगी। ठीक, इसको सॉल्व करेंगे भैया, ये तो कट सकता है ना, हाँ कट जाएगा ना, कितना टू एट जा सिक्सटीन और ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर और टू थ्री जा सिक्स, है ना। मैंने टू से डिवाइड मार दिया पूरे को, टू से डिवाइड मार ताकि नंबर छोटे हो जाएं। ठीक, अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो ये आपने याद होगा रेड्यूस करना पड़ेगा, इसको क्या करना पड़ेगा? रेड्यूस। वही याद दिला देता हूँ, let one upon x minus y को यू मान लीजिए और one upon x plus y को वी मान लीजिए। तो ऐसा करेंगे तो ये आपके पास आ जाएगा eight u plus twelve v is equal to three. ये आपके पास इक्वेशन नंबर वन है ना। अच्छा, आगे भी मेरे ख्याल से बात चल रही है भैया, आगे भी क्या बात कर रहे हैं कि इन द सेम टाइम, उसी टाइम पे है ना, सेम टाइम यानी कि छह घंटों में ही, ठीक, it covers a distance of twelve kilometre, तो ये लिखा twelve kilometre up stream, up stream का मतलब एक्स माइनस वाई, ठीक, and and thirty six kilometre down stream यानी कि एक्स प्लस वाई, उन से छह ही घंटों में, तो ये छह घंटे में। अब ये कट रहा है मेरे ख्याल से सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, सिक्स वन जा सिक्स, और इसके नीचे एक्स माइनस वाई लिख दिया, इसके नीचे एक्स प्लस वाई लिख दिया। ठीक, सॉल्व करने का तरीका ढंग का रखिए। ठीक, और ये पता है हमने, ये तो एज्यूम कर ही लिया, ये चीज़ एज्यूम कर लिया, तो ये हो जाएगा कितना टू you plus का कितना सिक्स we बराबर में वन। ठीक, ये मेरे पास आ गई इक्वेशन नंबर सेकेंड। इनको सॉल्व कर लेते हैं। सॉल्व करने के लिए क्या करना पड़ेगा भाई, इसमें टू का मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं, है ना, इस वाले इक्वेशन में टू का मल्टीप्लाई, तो ये फोर you है ना, फोर you plus का टू सिक्स ट्वेल्व we बराबर में कितना टू। ठीक, इस इक्वेशन को यहाँ पे ला रहे हैं भाई साहब, तो एट you plus का ट्वेल्व we बराबर में थ्री। ठीक, सारे के सारे क्या हो जाएंगे, माइनस हो जाएंगे, तो ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा। ठीक, माइनस का आठ you plus का चार यू, तो माइनस का चार यू बचेगा, और यहाँ पे माइनस का तीन और प्लस का दो, तो माइनस का वन, तो u बराबर आएगा एक बटा चार। ठीक, u बराबर कितना आ गया, एक बटा चार आ गया। इसको किस में सब्सटीट्यूट कर दें भाई, आ, इसी में रख दे रहे हैं, है ना, इसी में रख दे रहे हैं, कौन सी वाली में, सेकंड वाली में। क्या दिया हुआ था, टू you plus का सिक्स we बराबर में वन। ठीक, u बराबर वन बाय फोर रख दे रहे हैं, तो two into one by four plus six v बराबर में वन, तो ये टू वन ज़ा टू और टू टू ज़ा फोर, वन बाय टू उधर जाएगा तो ये हो जाएगा सिक्स we बराबर one minus one by two, दो की मेरे को देगा सिक्स we बराबर वन बाय टू, है ना, टू माइनस वन वन हो जाएगा, तो v बराबर मेरे पास आ रहा है एक बटा बारह, है ना, v बराबर एक बटा बारह, है ना, सिक्स टू जा ट्वेल्व। अब हम क्या करने वाले हैं भैया, वापस सब्सटीट्यूट करेंगे। क्यों, क्योंकि हमें पता है कि one upon x minus y है ना is equals to क्या दे रखा है, u, is equal to u दे रखा है। तो ये रख दे रहे हैं भैया one upon x minus y बराबर में कितना, एक बटा चार। रेसिप्रोकल करूंगा तो x minus Y बराबर कितना आ गया, चार। अच्छा वहीं पे one upon x plus y बराबर में क्या लिखा हुआ है, v, तो वन अपॉन में x plus Y बराबर v की वैल्यू कितनी है, एक बटा बारह। रेसिप्रोकल करूंगा तो ये हो जाएगा x plus Y बराबर बारह। इन दोनों को सॉल्व कर सकते हैं अपन, है ना, क्या हो जाएगा, x minus Y बराबर चार है और x plus Y बराबर में बारह है। ये दोनों कैंसिल आउट हो गए, ये हो गया टू एक्स और ये चार दो छः सोलह, तो x बराबर कितना जाएगा एट, x बराबर एट। अच्छा और y निकालना है तो y भी निकल जाएगा मेरे ख्याल से, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो क्या कर दें, y बराबर कितना, बारह माइनस एक्स, तो y बराबर भैया बारह माइनस आठ, y हमारे पास कितना आ रहा है, चार। तो भैया speed of boat in still water is eight kilometre per hour, ठीक, और जो पानी के बहाव का है वो है फोर किलोमीटर पर आवर। तो इस तरीके से क्वेश्चंस को आपको अप्रोच करना है, है ना। ये रिडक्शन वाली इक्वेशंस है, आपने इन्हें पिछले लेक्चर में भी किया है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये सेम टाइप का क्वेश्चन है आपके लिए, मेरे ख्याल से आप लोग कर लेंगे, इनमें आपको कोई तकलीफ नहीं होगी, है ना। ये पता है ना, आप boat goes thirty kilometre up stream, तो आप जानते हैं कितना हो जाएगा, थर्टी किलोमीटर अप स्ट्रीम है, तो अप स्ट्रीम बताइए, अप स्ट्रीम यानी कि स्पीड घटेगी, यानी कि एक्स माइनस वाई, ठीक, और बीच में लगा हुआ एंड, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा प्लस, फिर क्या बोल रहे हैं forty four kilometre down stream यानी कि एक्स प्लस वाई, और ये कितने घंटे में हो रहा है, दस घंटे में हो रहा है, है कि नहीं, सिंपल था, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अच्छा इन थर्टीन आवर्स, तो थर्टीन आवर्स ठीक है भैया, इन थर्टीन आवर्स क्या बोल रहा है, it can go forty kilometre, तो forty kilometre up stream, up stream यानी कि एक्स माइनस वाई, फिर बीच में क्या लगा हुआ एंड, और fifty five kilometre down stream यानी कि एक्स प्लस वाई। मेरे ख्याल से इसमें आपको दिक्कत नहीं आई होगी, सिंपल क्वेश्चन चल रहा है, ठीक। फिर वही आपको क्या कि one upon x minus y को you let करना है और one upon x plus y को we let करना है, तो ये आपको हो जाएगा कितना, thirty u plus forty four v बराबर में टेन, और ये भैया आपको हो जाएंगे forty u plus fifty five v बराबर में कितना, थर्टीन। इस तरीके से आप क्वेश्चंस को अप्रोच कर सकते हैं, है ना। ये करेंगे तो ही काम बनेगा, है ना। इनको सॉल्व कर लीजिएगा, है ना। Do by yourself, do by yourself, hope so आप ये क्वेश्चंस कर लेंगे, ठीक। चलिए आगे करते हैं, अगला क्वेश्चन आपके सामने। A person rowing at the rate of five kilometre, हाँ ये मैं करवा दे रहा हूँ, देखिए ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखते साथ ही समझ में आ गया, है ना। देखिए a person rowing at the rate of five kilometre per hour in still water, तो याद होगा कि हम लिखते थे let the speed of boat, याद आ रहा होगा आपको, है ना, in still water In still water be कितना? एक्स किलोमीटर पर आवर। क्या लगता है आपको यहाँ पे ये चीज गिवन है, आपको स्टिल वाटर में स्पीड गिवन है कितना, कि एक्स भैया आपको गिवन है 5 किलोमीटर पर आवर। मेरे ख्याल से इतनी बात आपको समझ में आई। टेक्स थ्राइस, है ना, takes thrice as much time in going 40 kilometre up stream as in going down stream, यानी कि ऊपर और नीचे दोनों में जाने में 40 किलोमीटर, 40 किलोमीटर लग रहा है ना, डिस्टेंस तो 40 किलोमीटर है, ऊपर जाना और नीचे आना। तो यदि मैं बोलूं कि यदि आप बात करेंगे किसके लिए, अप स्ट्रीम के लिए, अप स्ट्रीम के लिए खुद ही सोचिएगा, तो आप क्या लिखेंगे 40 अपॉन में, और अप स्ट्रीम है यानी कि आप लिखेंगे एक्स माइनस वाई, ध्यान से, ठीक। और यदि मैं बात करूंगा किसकी, डाउन स्ट्रीम की, तो आप क्या लिखेंगे भैया 40 अपॉन में एक्स प्लस वाई। मेरे ख्याल से ये बात भी आपको समझ में आ रही है। अच्छा, ये बात समझ में आ रही तो खुद ही सोचिएगा, बेसिकली इसको लिखना चाहिए 40 अपॉन में एक्स की जगह तो मैं कितना लिख दूं 5 माइनस वाई, और यहाँ पे भी यही लिखना चाहिए मुझे 40 अपॉन में 5 प्लस वाई, है ना, डिस्टेंस तो बदली नहीं है। अच्छा, ये जो चीजें देती है, है ना, ये क्या चीज सर कि distance upon speed is equal to time, इस, uh, distance upon speed is equal to time, तो दोनों में अलग अलग टाइम लग सकता है, संभावनाएं हैं, ठीक। तो टाइम वन और टाइम टू, मेरे ख्याल से आपको बात समझ में आई होगी कि किस तरह से इस क्वेश्चन को अप्रोच करना। ये समझ में आ गया तो सब समझ में आ गया, ये नहीं आया तो समझ से आया। चलिए आगे क्या बोल रहा है अब क्वेश्चन की हिंदी, टेक्स थ्राइस, है ना, कि भैया एक person rowing at the rate of 5 kilometre per hour in still water, ठीक है ना, स्टिल वाटर में उसके चलने की गति, पानी के चलने, बोट के चलने की गति कितनी है, 5 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बोट चल रही है रुके हुए पानी में। Takes thrice as much time in going 40 kilometre up stream as in going down stream, यानी कि भैया, यदि ऊपर जाने में कुछ समय लग रहा है उसको, है ना, ऊपर जाने में यदि उसको कुछ समय लग रहा है तो नीचे जब आती है तो 3 गुना उसकी स्पीड बढ़ जाती है, 3 गुना समय ज्यादा आएगा। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? यानी कि जैसे 3 गुना समय कम हो जाएगा, 3 गुना समय कम हो जाएगा बोलना चाहिए मुझे कायदे से। कायदे से इसका कहने का मतलब ये है, मैं यदि इसको लिखूं कि जो आपके पास टाइम टी वन है, जो आपके पास टाइम टी वन है और जो आपके पास टाइम टी टू है, तो टाइम टू में कितने का मल्टीप्लाई हो जाएगा, 3 का मल्टीप्लाई हो जाएगा। बात समझ में आ रही है कि 3 गुना इसके लिए घट जाती है और इसके लिए 3 गुना बढ़ जाएगी। बात समझिए, यानी कि 3 से भाग मारूंगा तो ऊपर जाने के लिए समय धीरे धीरे क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, जबकि नीचे आने में समय क्या हो रहा है, तीव्र गति से घट रहा है। ठीक, आशा करता हूँ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और ये सब आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो छोड़िए, कोई दिक्कत नहीं है। मेरे ख्याल से ये अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम तो आपको समझ में आया होगा। ठीक, तो उन्होंने क्या बोला भाई साहब कि 40 kilometre up stream as in going down stream. ठीक, तो हम क्या करेंगे, सिर्फ इसकी वैल्यू पुट करेंगे यहाँ पे जो भी दिया हुआ है, 40 अपॉन में 5 minus y is equal to 3 times 40 upon में 5 प्लस वाई। ठीक, ये वाला क्वेश्चन इस तरीके से सॉल्व करेंगे। ये 40 से 40 काट दो भैया, पहले ही काट दो, फुर्सत में काट दो, क्या बचेगा 1 अपॉन में 5 माइनस वाई, और ये बचेगा 3 अपॉन में कितना 5 प्लस वाई।
थ्री अपॉन में फाइव प्लस वाई, है ना। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं भाई, तो फाइव प्लस वाई और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन माइनस का थ्री वाई, कितना बचेगा भाई, ये माइनस का थ्री वाई ये उधर आएगा तो फोर वाई, और पंद्रह में से पाँच जाएगा उधर तो बचेगा कितना, दस। तो मेरे ख्याल से y बराबर आ जाएगा दस बटे चार, दस के चार हिस्से करने मतलब ढाई, दस के चार हिस्से मतलब ढाई, टू पॉइंट फाइव, ठीक। तो x तो हमारे पास कितना है, फाइव किलोमीटर पर आवर, ठीक। तो जो हमारे पास पानी की गति है, पानी की गति कितनी है, two point five kilometre per hour. ये क्वेश्चन इस तरीके से है, मैं जानता हूँ थोड़ा इंपॉर्टेंट है इसलिए बताना ज़रूरी है, सीबीटी में एक बार पूछा गया था, ठीक। कोशिश करिएगा समझने की, अभी मुझे और भी टॉपिक्स कवर करने हैं आपके। देखिए अगला question, a train covered a certain distance at a uniform speed. अब ट्रेन एक कवर कर रही है डिस्टेंस, तो इसको कैसे करेंगे, देखिए है ना, इसके सॉल्यूशंस पे बात करते हैं क्या कि let the actual distance covered by the train, है ना, या फिर ऐसा ना लिख के ऐसा लिख देते हैं, लेट द एक्चुअल स्पीड, है ना, उन्होंने एक्चुअल स्पीड, स्पीड पे बोल के रखा ना, let the actual speed of the train be कितना भाई, ले लेते हैं x kilometre per hour, x kilometre per hour ना। If the train would have been six kilometre per hour faster it would have taken four hours less than the schedule time, ठीक है। And let the actual time of the train be y hours, ठीक। तो find the length of journey, ठीक है। तो hence total length, total length यानी कि क्या, डी है ना, टोटल लेंथ यानी डिस्टेंस। तो डिस्टेंस कैसे निकलता था, स्पीड इनटू टाइम, है ना। तो ये कितना बचेगा, किलोमीटर, स्पीड इनटू टाइम है ना, स्पीड इनटू टाइम, तो एक्स वाई किलोमीटर बचेगा। अब पहली कंडीशन पे चलते हैं, क्या बोल रहा है, if the train would have been six kilometre faster, है ना, तो हमने जाना है भैया, स्पीड है, स्पीड हमारे लिए क्या है, एक्स है, तो स्पीड में कितना जुड़ रहा है, छः जुड़ रहा है, ठीक। It would have taken four hours less than the schedule time, है ना, तो टाइम में कितना घट रहा है, टाइम में चार पॉइंट घट रहा है, ये चार पॉइंट घट रहा है, ठीक। तो ये आपको अभी भी दिख रहा है, ये डिस्टेंस दे देगा आपको, क्या दे देगा, डिस्टेंस, स्पीड और टाइम का जो प्रोडक्ट है वो आपको क्या दे देगा, डिस्टेंस। तो इधर पे क्या चल रहा है बेसिकली, यहाँ पे एक्स वाई ही तो चल रहा है, है कि नहीं, एक्स वाई। अच्छा, तो यदि इसको सॉल्व करेंगे तो एक्स वाई बराबर कितना, ये एक्स वाई है ना, और माइनस का फोर एक्स और प्लस का सिक्स वाई और माइनस का ट्वेंटी फोर, है ना। बात समझ में आ रही होगी आपको, इसमें कोई दिक्कत तो आई नहीं होगी, ठीक। अच्छा, फिर ये तो कैंसिल हो गया भाई, तो बचा four x minus six y बराबर में कितना, ट्वेंटी फोर, है ना। टू से कैंसिल करेंगे तो टू एक्स थ्री वाई और ट्वेल्व, ये ट्वेल्व बचेगा, इक्वेशन नंबर वन, है ना। और मेरे ख्याल से ये माइनस का ट्वेंटी फोर है ना, माइनस का ट्वेंटी फोर यानी माइनस का ट्वेल्व, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है भाई, and if the train were slower, है ना, तो सेकंड कंडीशन पे बात कर रहे हैं, train were slower by six kilometre, यानी कि उसकी स्पीड घट रही है, स्पीड घट रही है, ठीक है, स्पीड घटा दी। It would have taken six hour more, अच्छा तो इसमें y में कितना जोड़ दें, six hour more than the scheduled time. तो भैया अब आपके पास डिस्टेंस क्या आएगी, तो देख लेते हैं डिस्टेंस, ये तो हो जाएगा आपके पास कितना, एक्स वाई है ना, और प्लस का सिक्स एक्स माइनस का सिक्स वाई और माइनस का थर्टी सिक्स, ये तो दोनों कैंसिल हो जाएंगे, ठीक। और ये आपके पास बचेगा सिक्स एक्स माइनस का six y minus thirty six उधर गया तो प्लस का थर्टी सिक्स, सिक्स से डिवाइड मार दूंगा तो एक्स माइनस वाई बराबर कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। ये आपकी इक्वेशन नंबर टू है ना। अब क्या करें, अब सॉल्व कर देते हैं, दो इक्वेशंस हमारे पास आ चुकी है। अब लेकिन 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 आ, एक्स को कैंसिल करने के लिए इसमें टू का मल्टीप्लाई भी कर दे रहा हूँ, ठीक। टू का मल्टीप्लाई करते ही ये हो जाएगा टू एक्स माइनस का टू वाई बराबर में टू सिक्स ट्वेल्व, और दूसरी इक्वेशन हमारे पास यहाँ पे आ रही है टू एक्स माइनस का थ्री वाई बराबर माइनस का ट्वेल्व। इसको घटाऊंगा, ये जोड़ूंगा और ये भी जोड़ दूंगा तो ये निकल लेगा, ठीक। और तीन वाई है तो बचेगा वाई, ठीक। और यहाँ पे कितना, बारह दूनी चौबीस, ठीक, तो वाई बराबर कितना, ट्वेंटी फोर। अब x निकालना है तो x भी निकाल लेते हैं, कितना है भैया, x minus Y बराबर हमारे पास सिक्स था, ठीक। तो x minus चौबीस बराबर सिक्स, तो x बराबर चौबीस उधर जाएगा तो कितना हो जाएगा, तीस, ठीक है। तो भैया देखा जाए तो ये हमारे पास एक तीस आया और एक चौबीस आया, लेकिन हमें तो टोटल डिस्टेंस चाहिए। टोटल डिस्टेंस कितनी है, एक्स वाई, तो एक्स इंटू वाई निकाल देते हैं भाई, कितना, तीस गुणे चौबीस, ठीक। तो ये तो शून्य बना दिया, थ्री फोर जा ट्वेल्व है ना, एक हासिल, तीन दूनी छः और एक सात, सात सौ बीस। तो भैया कितना किलोमीटर ट्रेन चली, सात सौ बीस किलोमीटर ट्रेन चली है, है ना, सात सौ बीस किलोमीटर। आशा है आपने पूरे साल भर में ऐसे क्वेश्चंस किए होंगे। चलिए अगला, सेम टाइप का क्वेश्चन है है ना? Train covered a certain distance at a uniform speed बिल्कुल देखिए सेम टाइप का क्वेश्चन है, सिर्फ़ नंबर्स बदले हैं, सिर्फ़ नंबर्स बदले हैं। तो ये आप फिर से खुद ही करेंगे do by your self है ना? Do by your self इनमें आपको दिक्कत नहीं, और कमेंट सेक्शन में आंसर भी लिख दीजिएगा, आसानी से हो जाएगा। चलिए, अगला क्वेश्चन फिर से सेम क्वेश्चन है, फिर से सेम क्वेश्चन है। वही देखिए, मैं थोड़ा सा गाइड कर देता हूँ कि let the length of rectangle length of rectangle be x unit है ना and the breadth of rectangle be y unit ठीक, ये हो गया एक्स यूनिट और वाई यूनिट उसके बाद क्या बोल रहा है भैया कि अच्छा ये बताइए एरिया ऑफ़ रेक्टेंगल बिल्कुल पीछे जैसे टाइप का क्वेश्चन है। एरिया ऑफ़ रेक्टेंगल कितना हो जाएगा? एक्स वाई स्क्वायर यूनिट है ना? ये बात समझ में आ गई आपको। अब क्या बोल रहा है? पहली कंडीशन देखिए, पहली कंडीशन क्या बोल रहा है भैया? कि the area of rectangle gets reduce by nine तो एरिया ऑफ़ रेक्टेंगल कितना है? एक्स वाई उसमें से कितना रेड्यूस हो गया है? नाइन नाइन लेकिन कब? ये तब हुआ है if its length is reduce by five तो उसकी लेंथ कितनी है? एक्स में से कितना रेड्यूस हो गया? Five and breadth is increase by three तो ब्रेथ में कितना इंक्रीज हो गया? तीन। ये इस तरीके से, है ना? इस तरीके से सॉल्व होगा। तो ये आपके पास एक्स वाई माइनस नाइन बराबर में कितना? एक्स वाई ठीक? और प्लस का थ्री एक्स माइनस का फाइव वाई और माइनस का फिफ्टीन एक्स वाई से एक्स वाई कैंसिल ठीक? तो हमारे पास आ रहा है थ्री एक्स माइनस का फाइव वाई माइनस का पंद्रह उधर जाएगा तो प्लस का पंद्रह, है ना? तो पंद्रह में से नौ गए तो बचे कितने? छः, ठीक? तो ये हो गया हमारे पास काम, पहली इक्वेशन का, क्वेश्चन नंबर वन। अगली इक्वेशन देखिए, बिल्कुल सेम वे में कि इस बार क्या बोल रहा है if we increase the length by three units तो लेंथ को कितनी यूनिट से बढ़ा देना है? तीन यूनिट्स है ना, ये सेकंड कंडीशन लेंथ को तीन यूनिट से बढ़ा देना है and breadth by two unit अच्छा इंक्रीज ही करना है, ठीक है तो इंक्रीज कर दो breadth by two unit the area increases by तो जो एरिया था वो और बड़ा हो जाएगा कितना? 67 से, ठीक, एरिया इंक्रीज बाय 67 तो ये x y plus sixty seven बराबर में कितना? एक्स वाई प्लस का टू एक्स प्लस का थ्री वाई और प्लस का कितना? सिक्स। मेरे ख्याल से आपको इतना समझ में आया होगा। तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा भाई साहब? Two x plus three y बराबर, है ना, तो प्लस का सिक्स उधर जाएगा तो सिक्सटी वन, तो two x plus three y बराबर सिक्सटी वन, ये आ गया इक्वेशन नंबर टू। मेरे ख्याल से इसके बाद आप सॉल्व कर सकते हैं, आपको इनमें कोई भी तकलीफ आनी नहीं चाहिए। ठीक, जैसे ही एक्स और वाई आए तो वो आखिरी आंसर नहीं होगा, एक्स इंटू वाई आपका फाइनल आंसर होगा। तो इसके आगे बाय your self, ठीक, मेरा काम था आपको यहाँ तक पहुँचाना बस, और मेरे ख्याल से मैंने वो काम भली भांति कर दिया है, है ना। ये काम यदि कर दिया है तो मेरे ख्याल से अब आपको कोई दिक्कत इसमें होनी नहीं चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन, Student of class are made to stand in a row, बिल्कुल वही चीज़ है, है ना, देखिए वही चीज़ है। कैसे, मान लो आपके पास एक रो है, एक रो में यदि है ना एक दो तीन और चार बच्चे बैठे हैं, एक रो में कितने बच्चे बैठे हैं, चार, तो बताइए दो रो में कितने बैठेंगे, दो रो में कितने बैठेंगे, तो आप क्या करोगे, ये एक और रो लोगे, ठीक, और बोलोगे सर डबल ही कर दो, क्या कर दो, डबल। तो डबल करने का मतलब ये है कि आप टू मल्टीप्लाई बाय क्या करोगे, four, two multiply by four. जहां पे ये जो थे ये तो आपके बच्चे थे, ये आपके क्या थे भैया, स्टूडेंट्स, ठीक, और ये जो आपने डब्बे बनाए हैं ये तो आपके लिए क्या था, रो। तो बेसिकली आपने क्या किया, रो का मल्टीप्लाई क्या कर दिया, नंबर ऑफ स्टूडेंट से कर दिया, है ना, ये नंबर ऑफ रोज थी और नंबर ऑफ स्टूडेंट से कर दिया, तो आपको क्या मिल गए, टोटल स्टूडेंट्स पता चल गए कि यहाँ पे भैया टोटल बच्चे कितने हैं, टोटल बच्चे आठ हैं, तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स पता चल जाते हैं, ठीक। तो पिछले जैसा ही क्वेश्चन है, यही समझाना चाह रहा था कि इसमें भी वही प्रोडक्ट का पूरा खेल है, ठीक। क्या करेंगे भैया, let the total number of students, let the total number of students in each row, in each row be x, ठीक, and the total number of rows, है ना, total number of rows be y, ठीक। उसके बाद क्या बोल रहा है भैया, उसके बाद बोल रहा है student of a class are made to stand in a row if one student is extra in each row, ठीक, ठीक है भैया। There would be two row less, तो देखिए यानी कि मुझे पता है ना क्या निकालना है, मुझे तो निकालना है टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कैसे निकलेंगे, वही जो बताया था, एक्स मल्टीप्लाई बाय वाई, ठीक। अब क्या बोल रहा है, पहली कंडीशन लगाओ, पहली कंडीशन लगाते ही क्या हो जाएगा, if one student is extra in each row, तो, अ, रो के लिए हमने ईच रो में हर स्टूडेंट जो ईच रो में उसको हमने क्या माना, एक्स, तो एक्स में एक बच्चा क्या कर दिया, एक्स्ट्रा कर दिया, ठीक। There would be two row less, तो जो रोज हैं, जो नंबर ऑफ रोज हैं उनमें से दो रोज क्या हो जाएंगी, कम हो जाएंगी, ठीक। यानी कि एक बच्चा आप यदि बढ़ाओगे तो दो रोज कम हो जाएंगी, जो भी रोज रही होंगी, ठीक। तो ये आपको क्या दे देगा भैया, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट दे देगा, total number of students is equal to, और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट क्या चल रहा है, एक्स वाई। तो मेरे ख्याल से आपको दिख गया होगा ये पिछले टाइप की क्वेश्चन है। मैंने इनको यहाँ पे इसलिए लिखा है क्योंकि भैया आप लोग को क्लिक करना चाहिए एग्जाम में कि ऐसे क्वेश्चंस को अप्रोच कैसे करना है। ये क्या हो जाएगा, एक्स वाई हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस का टू एक्स, ये हो जाएगा प्लस का वाई और, अ, माइनस का कितना टू, ठीक। एक्स वाई से एक्स वाई तो कैंसिल, तो दिख रहा होगा माइनस का टू एक्स इधर आएगा प्लस का टू एक्स माइनस का वाई बराबर में माइनस का टू, इक्वेशन नंबर वन, पहली इक्वेशन। मेरे ख्याल से इसके बाद तो आप सॉल्व कर लेते हैं, ठीक। आगे अगली भैया सेकंड कंडीशन, तो आपको पता है वही टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स क्या है, एक्स वाई है, ठीक। और क्या बोल रहा है, if one student is less, if one student is less, In each row there would be three rows more, there would be three rows more, ये इस तरीके से। तो एक्स वाई बराबर में यहाँ पे भी एक्स वाई प्लस का थ्री एक्स माइनस का वाई और माइनस का थ्री, ये दोनों कैंसिल। अच्छा, आप सभी को हैप्पी शिवरात्रि। एक तो फास्ट भी है, है ना, काफ़ी थकान भरा दिन, पर आप लोगों के लिए मुझे लाना ही था किसी भी हालत में लेक्चर, मैं इसमें देरी नहीं कर सकता था। ठीक, तो ये दो इक्वेशंस मेरे ख्याल से इसके बाद आप सॉल्व कर सकते हैं। एक्स और वाई निकालना है, एक्स और वाई निकालने के बाद उनका मल्टीप्लाई आपका फाइनल आंसर होगा, है ना, do by your self. चलिए अगले क्वेश्चंस की ओर आइए। अब फ्रैक्शन बिकम्स नाइन बाई इलेवन, मेरे ख्याल से ये भी आपने काफ़ी किया होगा। ठीक, मैं यहाँ पे सिर्फ आइडिया दे दे रहा हूँ। Let the fraction be x by y, है ना। अब क्या बोल रहे हैं, वही सिंपल सा पहली कंडीशन देखिए क्या बोल रहा है, अब fraction becomes nine by eleven, fraction क्या हो जाता है, नौ बटे ग्यारह हो जाता है। कब, जब two is added to both the numerator and denominator, यानी कि इसमें भी दो जोड़ दीजिए और इसमें भी दो जोड़ दीजिए। इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा eleven x plus twenty two बराबर में नाइन वाई प्लस का नाइन टू ज़ा एटीन। ठीक, मेरे ख्याल से इसमें कोई समस्या नहीं। तो ये इलेवन एक्स माइनस का नाइन वाई बराबर में कितना भैया, अठारह माइनस बाईस यानी कि माइनस का चार, है ना, सही है ना, eleven x plus twenty two nine y और प्लस का नाइन टू ज़ा एटीन। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई समस्या नहीं। माइनस नाइन वाई माइनस का बाईस। अच्छा, तो ये आ गई हमारे पास इक्वेशन नंबर, कितना इजी। अगले में क्या बोल रहा है भैया, फिर से सेकंड कंडीशन, इस बार क्या बोल रहा है, फ्रैक्शन इस बार पाँच बटा छः हो जाएगा भैया, फ्रैक्शन इस बार पाँच बटा छः हो जाएगा, लेकिन कब हो जाएगा, वो ये बोल रहे हैं if three is added to both the numerator and denominator, तो भैया जब न्यूमरेटर में भी तीन जोड़ दीजिए और डिनोमिनेटर में भी तीन जोड़ दीजिए, कितना हो जाएगा ये six x plus six three ज़ा एटीन और ये फाइव वाई और फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, तो ये सिक्स एक्स माइनस का फाइव वाई बराबर में पंद्रह माइनस अठारह माइनस का तीन, इक्वेशन नंबर टू, ये आपको आ गया। मेरे ख्याल से इसके बाद आप x और y निकालेंगे, x और y निकालेंगे तो उसको यहाँ पे पुट कर देंगे, जो फ्रैक्शन होगा वो आपका फाइनल आंसर होगा। तो फिर से do by your self, ठीक, कोई तकलीफ इसमें होनी आपको नहीं चाहिए। चलिए आगे, हाँ भाई ये क्वेश्चन देखिए, in a triangle A B C angle A बराबर एक्स डिग्री, तो देखिए ये तो गिवन ही है, the sum of greatest and smallest angle आपको ट्राइंगल का निकालना है। पहले तो मुझे बता दीजिए सम ऑफ ट्राइंगल है ना, sum of angles of triangle, sum of angles Sum of angles of triangle कितना होता है? 180 होता है मेरे ख्याल से, है ना? Sum of angles of triangle 180 होता है। और इसका मतलब क्या होगा कि angle A plus angle B plus angle C बराबर कितना? 180 होगा, ठीक। अच्छा, एंगल ए हमारे पास x है, एंगल बी हमारे पास थ्री एक्स माइनस टू है, एंगल सी हमारे पास y है, बराबर में कितना चल रहा है? 180, है ना। इतनी बात तो समझ में आती है भाई। इसको सॉल्व कर लेते हैं भाई। तो x प्लस थ्री एक्स कितना हो जाएगा? फोर एक्स, ठीक, और प्लस का कितना? Y, ये माइनस टू उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा one eighty two, equation number one खत्म। अगला क्या बोल रहा है भैया, एक चीज़ और आपको गिवन है, दिख रहा होगा, angle C minus angle B बराबर में कितना? Nine degree. एंगल सी हमें पता है, एंगल सी है हमारे पास कितना? Y माइनस एंगल बी हमारे पास कितना है? Three x minus two is equals to nine. इसको सॉल्व करेंगे तो y माइनस का three x minus minus plus का टू बराबर में कितना? नाइन, ठीक। तो यहाँ से हमारे पास आता है y माइनस थ्री एक्स और नौ में से दो गया, ये आपके पास सात, इक्वेशन नंबर टू, ठीक। तो ये दो इक्वेशंस आप ला चुके हैं। इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करने का तरीका अब आप जानते हैं कि क्या करना है। तो again do by yourself, ठीक, इन दोनों के x और y निकाल लीजिएगा। तो x और y जैसे निकालेंगे, नहीं यार ये करा ही दें, कहीं आप लोग ऐसा ना हो कुछ गलत निकाल दें, ये भी एक तकलीफ है, है ना। हालांकि निकाल लेंगे मेरे ख्याल से, रहने देता हूँ, है ना। क्यों, मेरे ख्याल से देखिए ये तो माइनस का थ्री एक्स है प्लस का टू वगैरह वगैरह हो गया। तो इनको सॉल्व करने का क्या करेंगे भाई, देखो y कैंसिल हो सकता है, है ना, फोर एक्स प्लस वाई बराबर में वन एट्टी टू है, और इसको ऐसे लिख रहा हूँ माइनस का थ्री एक्स प्लस का y बराबर में सेवन, ठीक, और यहाँ पे ऐड कर दूंगा, यहाँ पे सब्ट्रैक्ट और यहाँ पे भी सब्ट्रैक्ट, ये कैंसिल हो जाएगा, है ना, आसान है। और ये प्लस का थ्री एक्स हो चुका है, तो चार और तीन सेवन एक्स, है ना, और ये कितना हो जाएगा भैया, ये आपके पास कितना, दो घटा एक सौ अस्सी पाँच, तो लगभग एक सौ पिछहत्तर कुछ ना, वन सेवेंटी फाइव। तो x बराबर कितना, सेवन टू ज़ा फोर्टीन और तीन बचा ना, तो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, है ना। तो x बराबर कितना आ रहा है, पच्चीस आ रहा है। x कितना आ रहा है, पच्चीस आ रहा है। y निकाल लेते हैं, y किस में निकालें रख के, कौन सी आसान सी इक्वेशन दिख रही है भाई, इसी में रख देते हैं, कितना y बराबर कितना, सेवन प्लस थ्री एक्स, तो y is equal to seven plus three multiply by twenty five ना, तो पच्चीस या पिछहत्तर, तो y बराबर सेवन प्लस सेवेंटी फाइव है कि नहीं। तो ये हमें कितना दे देगा भैया, ये हमें दे देगा अस्सी दो बयासी डिग्री है ना, वाई कितना आ गया, 82 डिग्री आ गया। अच्छा एक्स आ गया और वाई आ गया, तो निकालते हैं भैया। देखो गिवन था आपके पास कितना, एंगल ए बराबर एक्स डिग्री, यानी कि वो तो आ गया 25 डिग्री। अच्छा फिर उन्होंने दिया है एंगल बी बराबर में थ्री एक्स माइनस का टू, तो three multiply by twenty five minus two, तो कितना सेवेंटी फाइव माइनस टू जो कि हो जाएगा सेवेंटी थ्री, है ना। और क्या दिया है, एंगल सी बराबर दिया है एंगल वाई के, और एंगल वाई हमारा आया है 82 डिग्री। और क्वेश्चन पूछा था the sum of greatest and smallest, तो ये स्मॉलेस्ट है और ये ग्रेटेस्ट है, तो इन दोनों का सम तो कितना हो जाएगा भैया, एक तो 82 और एक आपको क्या लिखना है 25, तो ये हो जाएगा कितना 107 डिग्री। ये आपका आया है sum of greatest and smallest, ठीक, ये आपका आंसर आया 107 डिग्री, ठीक है। चलिए आगे लास्ट क्वेश्चन, और जिनको मैंने बोला है do by yourself उनको कर लीजिएगा। देखिए एक इस तरह का भी क्वेश्चन काफी आपने किया होगा, है ना, ये तारा देखिए a two digit number is such that, तो यार यहाँ पे पहली चीज याद दिला देता हूँ, लेट द यूनिट डिजिट, है ना, हमेशा हमेशा बेटे हमेशा unit digit be x and tens digit, tens digit be y. तो आपके पास जो नंबर बन के आएगा वो नंबर कैसा बनेगा भैया, वो नंबर आपके पास बनेगा भैया कितना, टेन वाई प्लस एक्स, इस तरीके का नंबर आपके पास फॉर्म होगा, ठीक। अब देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, आफ्टर इंटरचेंजिंग कैसा हो जाएगा, देखिए after interchanging, after interchanging the unit and tens digit, है ना, unit and tens digit of original number, of original number, तो आपको वो चीज़ कैसी हो जाएगी, वो चीज़ हो जाएगी टेन एक्स प्लस वाई। इन बातों का आपको ध्यान रखना है। ये तीन बातें यदि आपको पता है तो आपको फिर कहीं समस्या नहीं। देखिए कंडीशन लगाते हैं, है ना, condition, a two digit number is such that when its ones and ten digits are interchange, जब उन्हें इंटरचेंज किया जाता है वंस और टेन डिजिट की प्लेसेस को ना, तो क्या नंबर आ जाएगा, ten x plus y. Interchange, then the four times of the number, four times of the number, कौन सा वाला नंबर, नंबर ऑब्टेन्ड, हमें कौन सा नंबर ऑब्टेन्ड हुआ है, हमें ऑब्टेन्ड हुआ है टेन एक्स प्लस वाई भाई साहब, ठीक, is equal to seven times the original number, seven times the original number. ये ऐसा इस तरीके से सॉल्व करना है। ये कितना हो जाएगा भैया, ये forty x plus four y is equals to कितना, seventy y plus seven x.
है ना? इसमें कोई तकलीफ तो हमें नहीं हुई। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं भाई, क्या दिक्कत है इसमें। तो देखिए फोर्टी एक्स और माइनस का सेवन एक्स हो जाएगा, है ना? तो ये हमारे पास कितना हो जाएगा, थर्टी थ्री एक्स, और ये प्लस का फोर वाई है, ये इधर आएगा तो माइनस का सेवेंटी वाई, ठीक? तो माइनस का सेवेंटी वाई हो जाएगा तो प्लस का सिक्सटी, कितना ले लें अपन, सिक्स, है ना, सिक्सटी सिक्स वाई, लेकिन माइनस का, लेकिन माइनस का, तो सिक्सटी सिक्स माइनस का, ये दिख रहा है ना, ये प्लस का सेवन एक्स है, इधर लाए तो माइनस का सेवन एक्स हो गया, तो forty minus seven thirty three x. उसके बाद ये प्लस का सेवेंटी वाई है, इधर लाए तो माइनस का सेवेंटी वाई, तो माइनस का सेवेंटी और प्लस का फोर वाई आपका सिक्सटी सिक्स वाई, और इधर पे क्या बचा भैया, जीरो। तो मेरे ख्याल से अपन थर्टी थ्री से डिवाइड भी मार सकते हैं, है ना, थर्टी थ्री से डिवाइड, तो ये हो जाएगा एक्स माइनस टू वाई बराबर जीरो। मेरे ख्याल से इतनी बात समझ में आ रही है, है ना। और इसका मतलब ये है कि x की वैल्यू कितनी है, two y, x is equal to कितना है, टू वाई। अच्छा, आगे एक और चीज़ वो बोल रहा है क्या, also the digit at units place, है ना, इस बार किसकी बात कर रहा है, digits at units place and tens place differ by three. तो यूनिट्स प्लेस में जो डिजिट्स है वो हमने x ली है, है ना, यूनिट प्लेस में जो डिजिट है वो हमने x ली है, और टेंस डिजिट में जो प्लेस है वो y ली है। इन दोनों के बीच का डिफरेंस जो है वो कितना है, तीन है। इन दोनों के बीच का डिफरेंस जो है वो कितना है, तीन है। तो ये x माइनस वाई बराबर थ्री, ये हमारे पास आ गई equation number two second condition के तहत। अब x की जगह मैं क्या रख सकता हूँ, टू वाई, तो x की जगह मैं टू वाई रख रहा हूँ, minus y is equal to three, two y minus y, y बराबर कितना दे देगा, तीन, y बराबर तीन। जैसे ही y बराबर तीन आएगा तो यहाँ पे क्या रख दूंगा, x बराबर टू इंटू थ्री, और x बराबर कितना आ जाएगा मेरे पास, सिक्स, x बराबर कितना आ गया मेरे पास, सिक्स। तो ओरिजिनल नंबर यदि मुझे निकालना है तो ओरिजिनल नंबर मेरे पास क्या था, टेन वाई प्लस एक्स, तो ये मैं रख रहा हूँ टेन इंटू थ्री प्लस कितना, सिक्स, तो टेन थ्री ज़ा थर्टी प्लस सिक्स, जो कि मेरे को फाइनल आंसर देगा थर्टी सिक्स। तो ये है मेरा ओरिजिनल नंबर, ठीक। तो मैंने कुछ क्वेश्चंस आपके लिए छोड़ के रखे हैं, है ना, do by your self, है ना, हालांकि मैंने उनका भी बेसिक आपको बता दिया। तो आज के लिए बस इतना ही, आज हम इस चैप्टर का एंड कर रहे हैं। यदि आपको और इसके रिगार्डिंग कोई डाउट है या कोई क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहा है या मैं और कोई वीडियो आपके लिए लाऊं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, ठीक है ना। चलिए, thank you, धन्यवाद।